दिल्ली में कोरोना के चलते पिछले एक हफ़ते से लोगडाउन लगा हुआ है दिल्ली के मुख्यमंतिर विंद केजरिवाल ने अगले समवार तक लोगडाउन कोर बढ़ा दिया लेकिन इस बीच दिल्ली में डिटीजी के कंडेक्टरों को एक नई समस्वार सामना करना पड़ रहा है डीपो में उन्हें उस गलती की सज़ा मिल रही है जिसमें उनका कोई दोशी नहीं है दरसल खबर है कि कुछ डीपो में कंडेक्टरों को इसलिए डूटी नहीं मिल रही है क्योंकि उनके कंडेक्टर लाइसेंस के रेन्यू होने की तारिक निकल गई है और वे रेन्यू नहीं है ऐसे में बहुत से कंडेक्टरों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है और वे खाली हाथ ही घर जा रहे हैं लेकिन यहाँ देखने वाली बात यह है कि जब दिल्ली में सभी RTO आफिसेज बंद है और किने सरकार ने भी 30 जून तक सभी दस्ताविजनों को माने करने की बात कही है तो आखिर क्यों कुछ डीपो अपनी मनमानी कर रहे है आखिर क्यों कंडेक्टरों को परिशान के जा रहा है इस सम्मन्द में दिली परिवर मजदूर संग डीपी मेस के महामंतरी केलाज चन्द मलिक ने भी वीडियो के माद्यम से अपना रोज प्रगट किया आईए आपको सुनाते हैं क्या कहा केलाज चन्द मलिक ने मैं आपके चैनल के माद्यम से डीटीशी मेनेजमेंट के पास ये मैसेज भेजना चाहता हूँ कि कुछ ड्रावरों के एर कंडेक्टरों के लेसेंस कुरोना काल में जो खतम हो गए हैं रिनू होने हैं उनको डूटी मेनेजमेंट नहीं दे लिए और ये कहके परला जाड़ रहे हैं कि हमारे पास कोई आदेश नहीं आया मेरा उच अधिकारियों से अन्रोद है कि डीपो अस्तर पर इस तरह की जो गतिविद्या हो रही है इन पर रोग लगाई जाए और केज सरकार ने 30 जून तक आदेश किये हैं जिसका लेसंस इस जोरान रिनू होना है तो वो 30 जून तक वैलिड बना जाए तो उस लेटर का वाला देते हुए इन सभी करमचारियों को डूटी दी जाए और जिनका कॉंटेक्ट खतम हो रहे उनको कॉंटेक्ट रिनू किय कोई जान बूच कर तो अपना लाइसेंस रिन्यू करवाने से पीछे नहीं अटेगा ऐसे में उम्मीद है कि खबर के बाद कंडेक्टरों को मदद मिलेगी और उन्हें ड्यूटी भी बराबर ही मिलेगी न्यूस टांस्पोडिशन श्पीर अपार्ट दिली